जय जोहार, जय chhattisgarh संगवारी हो। मैं bholi स्वागत करत हूँ आप सबके आपके अपन YouTube channel cookwithbholi में। संगवारी हो, आज मैं आप मन बर चावल आटा के एकदम कुरकुरा और बहुत ही स्वादिष्ट से नाश्ता बनाए के recipe लेके आए हूँ। तो चलो एला देख लेथन कि कैसे बनाना है। सबसे पहले एकरा मैं एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल डाल दे हूँ और यही में मैं हाँ तीन कटोरी पानी डालत हूँ। तो जे कटोरी से मैं चावल के आटा डाल हूँ वही कटोरी से पानी भी डालत हूँ एकरा नाप के। तो एक कटोरी चावल के आटा बर लगभग पौन कटोरी हमन ला पानी डालना है एकरा। तो बहुत ज़्यादा पानी मत डालहु एकरा, नहीं तो एकदम गीला हो जाही आटा ह, तो ओला गूँथे में परेशानी होही आप मन ला। तो देखो एकरा मैं ह तीन कटोरी पानी डाल दे हूँ और चार कटोरी चावल के आटा डालत हूँ मैं ह। जैसे ही पानी में हल्का हल्का उबाल आना चालू हो जाही, हमन एकरा एक छोटा चम्मच नमक डाल देबो। तो एमे जितना भी चावल के आटा है ओला डाल देना है हमन ला। गैस ला बंद कर देना है और लगातार एला चलाते हुए हमन ला ढक के रख देना है। तो एकरा मैं हाँ आठ मीडियम साइज के आलू उबाल के रख ले हूँ पहले से। स्टफिंग तैयार करना है हमन ला एकर अंदर भरे पर। अभी कढ़ाई में दो से तीन चम्मच हमन ला तेल डाल लेना है। जैसे ही तेल है अच्छा से गर्म हो जाही, एकरा एक चम्मच भर के जीरा, एक चम्मच सरसों, किसे हुए अदरक है, तीन से चार हरी मिर्च है और मीठा नीम के कुछ पत्ती है। एला डाल के अच्छा से चला लेना है, एला भून लेना है हमन ला। जैसे सब चीज़ अच्छा से भून जाही ओकर बाद एकरा में एक चम्मच हल्दी के पाउडर, एक चम्मच धनिया के पाउडर डाल दे हूँ। आप मन हाँ अगर मिर्च कम डाले हो तो एकरा पीसी मिर्च भी डाल सकत हो। अब जो उबले हुए आलू है वहू ला में डाल देना है हमन ला। अब एकरा स्वाद अनुसार नमक डाल देना है, थोड़ा से गरम मसाला के पाउडर है, एक चम्मच आमचूर के पाउडर है, आधा चम्मच में है एकरा काली मिर्च डाले हूँ। तो आलू के साथ में एला तीन से चार मिनट तक हमन ला पका लेना है, अच्छा से भून लेना है। तो आलू के स्टफिंग हमार बन के तैयार है। यहू ला हमन साइड में रख देथन, ये ठंडा हो जाए तब तक। तो चलो आटा ला भी हमन ह चेक कर लेथन एक बार। तो आटा ला एक परात में निकाल के रख ले मैं हाँ, ताकि जल्दी से ठंडा हो जाए। अब एला अच्छा से हाथ में तेल लगा के हमन ला मसल लेना है और एक छोटे छोटे लोई बना के हमन ला तैयार करना है। तो जैसे पूड़ी बनाथन ना हमन ह, बस उत, उतकी बड़े बड़े हमन ला लोई बनाना है एकरा। अब बेलना पाटा लेना है हमन ला, ओमे तेल लगा लेना है ताकि आटा हमार चिपके मत, चावल के आटा हरे ना है। और पूड़ी के साइज के हमन ला बेल के तैयार करना है एला। तो देखो बहुत ही आसानी से बेला जाथे, कोई परेशानी नहीं होए वाला बेले में। अब सेम अतकी बड़े हमन ला दूसरा भी पूड़ी बना के तैयार करना है। तो देखो दोनों पूड़ी बन के तैयार है। अब ये जो आलू वाला स्टफिंग है तेला एकर बीच में हमन ला रख देना है और दूसरा वाला जो पूड़ी बना है ओला एकरे ऊपर रखना है। अब कोई भी ऐसे कटोरी ले लो आप मन हा, दोनों ला ऐसे चिपकाते हुए एला बीच में कटोरी रख के हमन ला कटिंग कर लेना है।
तो मैं ह स्क्वायर शेप के कटोरी ले हूँ, तो यह स्क्वायर शेप में बनत है, आप मन ह गोल वाला ले लो, जैसे भी बनाना चाहो आप मन है ना। तो देखो बहुत ही आसानी से यह कटिंग हो जात है और आपस में चिपक भी गए है। तो बस ऐसने बना के हमन ला सब पूड़ी ला तैयार करके रख लेना है। ओकर बाद एक कढ़ाई में मैं तेल चढ़ा दे हूँ। तो मैं एकदम से तलत नहीं होएला, बहुत ज़्यादा तेल नहीं डाले हैं एकरा, थोड़ा सेलो फ्राई करत हूँ मैं हाँ। अब धीरे धीरे से जो पूड़ी है तेला हमन एमे डाल देबो और दोनों साइड से अच्छा से अलट पलट के हमन एकदम गोल्डन कलर होत ले एला तल के लेना है। तब जो हमारा नाश्ता है वो एकदम क्रिस्पी बनी और एकदम टेस्टी बनी खाए में। तो देखो एकदम सुंदर से गोल्डन कलर आ गए है का। अब एला आप मन ह कोई भी चटनी या सॉस में खा सकत हो, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बने है। ऐसे भी यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, आप मन ह एक बार ज़रूर ट्राई करके देखो। तो उम्मीद करत हूँ आप सब ला आज के recipe ह पसंद आए होही। अगर आप मन ला recipe ह पसंद आए होही तो video ला लाइक करहो, शेयर करहो और अगर आप मन ह चैनल में नवा हो तो सब्सक्राइब करे बर झन भुलाओ। तो मिलथन अगले video में, तब तक बर जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।